चाणक्य समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का विषय है हिंद महासागर में genome mapping. ये विषय चर्चा में इसलिए है क्योंकि हिंद महासागर जो कि विश्व के 7 महासागरों में से एक है, वहाँ भारत के द्वारा genome mapping की जा रही है। अब इसको हम थोड़ा विस्तार से देख लेते हैं। तो सबसे पहले आइए देखते हैं ये चर्चा में क्यों है। पणजी में राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान के वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं के एक दल को रवाना किया गया है हिंद महासागर के लिए। इस दल में 30 सदस्य हैं और इसका अनुसंधान पोत सिंधु साधना है। इसमें चालक दल के अन्य 30 सदस्य भी हैं। ये सारे सदस्य हिंद महासागर में 3 महीने तक रहेंगे और ये 10,000 समुद्री मील की दूरी तय करेंगे और वहाँ पे रिसर्च कार्य करेंगे। इसके बारे में जो कुछ और खास बातें हैं वो ये है कि ये देश का पहला ऐसा शोध है जो अपने आप में बहुत ही अलग है। अलग इसलिए है क्योंकि इसका उद्देश्य जैव रसायन विज्ञान, समुद्र के जैव रसायन विज्ञान को समझना है, साथ में महासागर के जलवायु परिवर्तन को जानना भी है और वहाँ पे किस तरह के खनिज और किस तरह की चीज़ें पाई जाती हैं उनके बारे में जानना भी इसका उद्देश्य है। इसके लिए 25 करोड़ की लागत से ये परियोजना बनाई गई है और इस शोध को पूरा करने में लगभग 3 साल का समय लगेगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम इस पूरी परियोजना के बारे में विस्तार से बात करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि NIO का ये अनुसंधान क्या है, ये परियोजना क्या है। समुद्र में बहुत सारे रहस्य छिपे हुए हैं। हम सभी को पता है कि धरती का 70% समुद्र है और उसके बारे में रिसर्च बहुत ही कम हुआ है। हम समुद्र के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते हैं, वहाँ के एनवायरनमेंट के बारे में नहीं जानते, उसकी प्रकृति के बारे में नहीं जानते। हमें ये तो पता है कि धरती पर जहाँ पर ज़मीन है वहाँ पर एनवायरनमेंट का जो इफ़ेक्ट है, इसका CO2 का जो इफ़ेक्ट, नेगेटिव इफ़ेक्ट है, या जो वैश्विक तापन का जो नेगेटिव इफ़ेक्ट है वो क्या है, लेकिन हमें समुद्र के बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं है। इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए इन रहस्यों को उजागर करने के लिए वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद की गोवा स्थित प्रयोगशाला है राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान ने हिंद महासागर में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवों की genome mapping के लिए ये अभियान शुरू किया है और इससे समुद्री रहस्यों के बारे में हमें जानकारी मिलेगी और काफ़ी कुछ ऐसी चीज़ें हमें पता चलेगी जो उस समुद्र के एनवायरनमेंट को बनाए रखने में भी मददगार होगी, साथ ही साथ उसकी मदद हम लोग ले सके उसमें भी मददगार होगी। इस शोध के अंदर मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि 30 वैज्ञानिकों का दल शामिल है, लेकिन इस 30 वैज्ञानिकों के दल में 6 महिलाएं भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा इसमें जो खास बातें हैं, उसमें ये है कि ये कहाँ कहाँ होगा, ये जो शोध है किस किस एरिया में होगा। तो ये इंडिया से नीचे आप देख रहे हैं, ये सारा हिंद महासागर का एरिया है। अब जो ये शोध होगा ये हिंद महासागर के पूर्वी तट पे यहाँ पे, इसके पश्चिमी तट पे यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाने वाले रास्ते की तरफ होगा। इसके अलावा मॉरिशस की तरफ जाने वाले पोर्ट लोई की तरफ जो रास्ता जाता है वहाँ होगा, और पाकिस्तान की जो ये सीमा लगती है यहाँ पर भी होगा। यहाँ पर जो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र में जो सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं उनकी भी genome mapping की जाएगी और उसके बारे में विस्तार से जानकारी जुटाने की कोशिश की जाएगी। 10,000 किलोमीटर के दायरे में ये रिसर्च कार्य होगा। इसके अलावा इसमें हिंद महासागर के विभिन्न हिस्सों में आणविक स्तर पर यानी कि नैनो स्तर पर वहाँ के इकोसिस्टम के बारे में, उनकी आंतरिक कार्यप्रणाली के बारे में जानकारी जुटाने की कोशिशें की जाएगी। ये जो पूरा शोध है हिंद महासागर के विभिन्न क्षेत्रों में लगभग 5000 मीटर की गहराई से नमूने जुटाएगा, यानी कि समुद्र में जहां पर भी शोध कार्य होगा अलग अलग जगहों पर होगा, 90 दिन तक ये चलेगा। उन 90 दिनों में जहां पे भी होगा ये 5000 मीटर की गहराई तक इसको समुद्र की सतह को खोद के वहां पे रिसर्च कार्य किया जाएगा। gene mapping के थ्रू वहां पे नमूने जुटाए जाएंगे। इंसानों की अगर मैं बात करूं तो gene mapping से रक्त के नमूनों पर ये जो है की जाती है और उससे जो है जानकारियां हासिल की जाती है बारीक बारीक। उसी तरह पे वैज्ञानिक क्या करेंगे कि समुद्र के अंदर जो बैक्टीरिया, रोगाणु आदि पाए जाते हैं उनके डीएनए और आरएनए में जो मौजूदा पोषक तत्व है उन सभी की जानकारियों को हासिल करेंगे और उनको होने वाले नुकसान को रोकने की कोशिश करेंगे और उनको बचाने में आगे किस टेक्निक का इस्तेमाल हो सकता है या किन चीज़ों का इस्तेमाल हो सकता है, ये जानकारियाँ हासिल करके ही उसका उपयोग उनके लिए भी करेंगे और हमारे लोगों के लिए भी करेंगे। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि ये जो परियोजना है, जो शोध कार्य की परियोजना है समुद्र में genome mapping की, उससे वैज्ञानिकों को क्या क्या सीखने को मिलेगा, क्योंकि ये अपने आप में पहला रिसर्च है इस तरह का। तो सबसे पहले तो जो हम बात कर भी चुके हैं, हिंद महासागर के पारिस्थितिकी तंत्र को समझने में इससे मदद मिलेगी। हमें पता चलेगा कि हिंद महासागर में किस एरिया में क्या क्या है, क्या क्या नहीं है। इसके अलावा अनुसंधान वैज्ञानिकों को आरएनए में परिवर्तन के बारे में जानकारी देगा, जिससे क्या होगा, हम उनको प्रभावित करने वाले विभिन्न तनावों की पहचान करने में सक्षम हो जाएंगे।
और उनको बचाने में हम उनकी हेल्प कर पाएंगे। प्लस वहाँ जो मिलने वाले खनिज तत्व वगैरह और जो भी हैं धातु वगैरह, उनका इस्तेमाल हम अपने हित में कर पाएंगे। इसके साथ ही जो वहाँ सीखने को मिलेगा वो ये कि समुद्र में बहुत सारे सूक्ष्म पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि नाइट्रेट, सल्फेट्स, सिलिकेट्स, लोह अयस्क और जस्ता जैसे खनिज भी वहाँ पाए जाते हैं। इसके साथ ही कैडमियम और तांबे जैसे धातु भी वहाँ पे पाए जाते हैं। अगर हम पता लगा लेते हैं कि किस एरिया में कितने हैं तो वो हमारा आर्थिक जो है उद्देश्य भी पूरा करता है और हमें आर्थिक लाभ भी, मदद भी पहुंचाएगा। Genome mapping से वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड की उसकी प्रतिक्रिया के अलावा इन रोगाणुओं की उपस्थिति के बारे में जानकारी मिलेगी। अब सीधी सी बात है कि एनवायरनमेंट में CO2 बढ़ रहा है, CO2 बढ़ने से तापमान बढ़ रहा है, तापमान जब बढ़ रहा है तो वो तापमान सिर्फ धरती का नहीं बढ़ रहा, समुद्र का भी बढ़ रहा है। तो डेफिनेटली जब हम लोगों पे इतना ज़्यादा उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है तो उन पे भी, समुद्र के वातावरण पे भी वो इम्पैक्ट पड़ रहा होगा। वहाँ कुछ इस तरह के इम्पैक्ट तो सामान्यतः देखे जा रहे हैं कि जलीय जीव अपना स्थान परिवर्तन कर रहे हैं, जहाँ वो पहले रहा करते थे वहाँ नहीं रह रहे हैं। मैंग्रोव वनस्पति को नुकसान हो रहा है, उसके अलावा कोरल रीफ्स को नुकसान हो रहा है और मछलियों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, वहाँ के एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान इससे हो रहा है। तो ये सारी जानकारियाँ हम जुटा पाएंगे कि कहाँ किस स्तर पे किस तरह का नुकसान हुआ है। इससे ये पता भी लगेगा कि समुद्र के किस हिस्से में किस तरह के खनिज तत्व हैं, यानी कि उनकी सांद्रता के बारे में पता चलेगा कि कहाँ भंडार है और कहाँ बहुत थोड़ी मात्रा में है, ये सब हमें पता चलेगा। और ये पता चलने के बाद इनका उपयोग हम अपने आर्थिक हितों के लिए कर सकते हैं, ये मैं आपको बता भी चुकी हूँ। इसके अलावा अगर उन सबको नुकसान हो रहा है, किसी भी वहाँ पे इकोसिस्टम को नुकसान हो रहा है, तो उसके शमन के तरीके भी हम खोज पाएंगे। ये सारे लाभ हमें इस शोध से भविष्य में होने वाले हैं। अब हमें ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि हम एक इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हालांकि हमारी अन्य परियोजनाओं के मुकाबले इन्वेस्टमेंट ये बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी एक 3 महीने का इन्वेस्टमेंट है जिसके अंदर हमारा पैसा भी लगा है और उसके अलावा हमारा ह्यूमन कैपिटल भी लगा है। 3 महीने वो लोग वहाँ बिताएंगे, तो इसका क्या महत्व है, आखिर क्यों इम्पोर्टेंस रखता है ये, क्यों, क्या सिग्निफिकेंस है इसके। सबसे बड़ा सिग्निफिकेंस तो यही है कि पृथ्वी का 70% पानी है और धरती पर पाए जाने वाले जो 100% जीव जंतु हैं उनमें से 90% जो जीव जंतु है वो समुद्र में ही पाए जाते हैं। जो धरती में 10% जीव जंतु पाए जाते हैं उनमें आप और हम भी शामिल हैं। तो हम एकमात्र छोटा सा हिस्सा हैं, 90% जीव जंतु समुद्र में पाए जाते हैं, धरती के मुकाबले वो बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा आज तक महासागरों के बारे में हमारे पास बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। महासागरों के बारे में हमारे पास लगभग 5% जानकारी है, 95% हम उनके बारे में जानते ही नहीं हैं। तो वो जानना भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। हमें ये जानना भी ज़रूरी हो जाता है कि समुद्र के गर्भ में किस तरह के दुर्लभ जीव जंतु रहते हैं, किस तरह के बैक्टीरिया और वनस्पतियां वहाँ पाई जाती हैं और उनके क्या निहितार्थ निकलते हैं। तो इसलिए ये महत्व रखता है। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे कि ये जो अनुसंधान है उससे हमें क्या क्या लाभ, संभावित लाभ हम इससे प्राप्त कर सकते हैं। महासागर में जीनोम की खोज के वाणिज्यिक जैव प्रौद्योगिकी अनुप्रयोगों की बढ़ती संख्या में वृद्धि कर सकते हैं। यानी कि जब हम वहाँ के बारे में जानकारी जुटा लेंगे तो हम वहाँ पर जैव प्रौद्योगिकी अनुप्रयोग कर सकते हैं, हम वहाँ पे रिसर्च कार्य कर सकते हैं। और जो रिसर्च कार्य हम वहाँ पे करेंगे, वहाँ रिसर्च से हम जो हमें पदार्थ मिलेंगे उनसे हम बहुत सारी एंटी कैंसर दवाइयाँ बना सकते हैं, एंटी वायरस दवाइयाँ बना सकते हैं, सौंदर्य प्रसाधन भी हम वहाँ बना सकते हैं। इसके अलावा औद्योगिक एंजाइमों तक हम जो है पहुँच अपनी बना सकते हैं और इन सारी चीज़ों का विस्तार कर सकते हैं। महासागर की खोज के परिणाम स्वरूप टैक्सोनॉमी और अनुकूल क्षमता विकसित करके, अनुकूल क्षमता की दृष्टि विकसित करके हम जो है उसके संरक्षण के प्रयासों को बढ़ावा दे सकते हैं और संरक्षण की स्थितियों को अनुकूल बना सकते हैं। इसके साथ हमें इससे और भी बहुत सारे लाभ होंगे, जैसे कि हिंद महासागर के पारिस्थितिकी तंत्र की गतिशीलता को हम समझ पाएंगे। पारिस्थितिकी तंत्र की गतिशीलता से यहाँ मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगी कि जैसे ही रशिया के अंदर बर्फ पड़ने लगती है तो वहाँ से प्रवासी पक्षी इधर आने लगते हैं साउथ की तरफ, जिसमें से भारत में भी बहुत सारे आते हैं। तो हमें ये भी पता चलेगा कि वहाँ का इकोसिस्टम कैसे है और उसकी गतिशीलता एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग कैसी रहती है, किस तरह की मछलियाँ किस सीजन में कहाँ पाई जाती हैं, किस जगह पर एनवायरनमेंट का किस किस मौसम में वहाँ पे क्या जो है प्रभाव पड़ता है। क्योंकि डेफिनेटली अगर ये शोध सफल रहता है तो ये पहला एक उसका शोध का एक वो फर्स्ट स्टेप होगा। बाद में ऐसे रिसर्च और इस तरह इसके अलग अलग स्टेजेस होंगे, आगे भी इस तरह के शोध जारी रहेंगे। तो ये उसका पहला पड़ाव है और इसमें मदद करेगा हमें जानने में उसके पूरे इकोसिस्टम को। इसके साथ ही genome mapping के माध्यम से बदलती जलवायु दशाओं का ध्यान रखते हुए हम महासागर में उपस्थित सूक्ष्म जीवों का जैव रासायनिक अध्ययन कर पाएंगे, जो कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि वहाँ टीम क्या क्या करेगी उसमें। तो जब हम उनके बारे में रिसर्च कर पाएंगे तो हम उनकी मदद भी कर पाएंगे और उनकी मदद ले भी पाएंगे।
इसके साथ इससे जो हमें अन्य लाभ होने वाले हैं वो ये है कि अध्ययन में वैज्ञानिक समुद्र के विभिन्न हिस्सों की रिसर्च करेंगे और जिसमें विशिष्ट खनिजों की प्रचुरता और उनकी कमी के बारे में हमारी समझ विकसित होगी और इसके साथ ही इनका उपयोग महासागरीय पारिस्थितिकी प्रणालियों में सुधार से जुड़ी जो रणनीतियां हम बनाने जाएंगे उसमें हम कर पाएंगे। डेफिनेटली जब हमें पता होगा कि वहाँ क्या चीज़ें हैं तभी हम उनके लिए रणनीतियाँ जो बनाएंगे उस डिसीजन मेकिंग में इस रिसर्च को हम यूज़ कर पाएंगे। तो इसके साथ ही इस वीडियो को हमने लगभग पूरा बात कर ली है जो इम्पोर्टेंट बातें थी। अब हम देखेंगे आज का प्रश्न। आज का प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान NIO ने हिंद महासागर में genome mapping के लिए एक अभियान शुरू किया है। इससे संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। कथन 1, इसका अनुसंधान पोत सिंधु साधना है। कथन 2, इसे पूरा करने में 5 साल लगेगा। अगर आपने इस पूरे टॉपिक को ध्यान से सुना होगा तो आप आसानी से इसका जवाब दे सकते हैं। आपको इसमें बताना है कि उपरोक्त में से असत्य कथन कौन सा है। विकल्प ए केवल 1, विकल्प बी केवल 2, विकल्प सी 1 और 2 दोनों, विकल्प डी ना 1 ना ही 2। आप अपने उत्तर कमेंट सेक्शन में अवश्य दीजिएगा, आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही हम देखते हैं कि पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था वो उसमें पूछा गया था कि उपरोक्त में से सत्य कथन कौन सा है, तो इसका आंसर है केवल 1। इनर लाइन परमिट से संबंधित जो ये दो कथन है उसमें से ये सेकंड कथन गलत है। यहाँ पर 1873 होगा। Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 के तहत इसे जारी किया गया था और इसका उत्तर ए है। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं पर हम विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। इस वीडियो और अन्य वीडियो से संबंधित PDF download करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जा सकते हैं, वहां पर सारे PDF उपलब्ध है। और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.